बिल्कुल आपने सही पढ़ा और सही वीडियो में आपने क्लिक किया है कि ऐसे बेचो अपना प्रोडक्ट कि कस्टमर लाइन लगाकर आएंगे। जी, लाइन लगाकर आएंगे। आज हम बात करने वाले हैं किसकी? आज हम बात करने वाले हैं सेल्स के बारे में, जिसको दुनिया का सबसे ज्यादा प्रॉफिट देने वाला प्रोफेशन माना जाता है। लेकिन अफसोस, बहुत सारे लोग इस प्रोफेशन को प्रोफेशनली नहीं कर पाते, इस प्रोफेशन को प्रोफेशनली नहीं कर पाते, जिसकी वजह से उनके बिजनेस की सेल्स बहुत कम होती है, काफी कम वो प्रॉफिट अपना जनरेट कर पाते हैं। नमस्कार, मैं RAJENDAR SINGH रावत स्वागत करता हूं इस शानदार वीडियो के अंदर, जिसके अंदर आज हम सीखने वाले हैं सेल्स के वह अनजान फंडामेंटल जिनके बारे में आज तक आप अनजान थे। क्योंकि जब भी हम सेल्स की बात करते हैं तो ज्यादातर लोग सेल्स को पसंद नहीं करते, क्योंकि जितने रिजेक्शन इस फील्ड में झेलने पड़ते हैं उतने तो किसी को प्रपोज करने में भी नहीं झेलने पड़ते हैं, है इतने रिजेक्शन, इसलिए लोग इसको पसंद नहीं करते। क्योंकि इस फील्ड के अंदर आप किसी को प्रोडक्ट बेचते हो और उसकी जेब से पैसे निकालने का काम करते हो, लेकिन लोग ये पसंद नहीं करते कि उनके बटुए से कोई पैसे निकाल कर ले जाए और उनके अकाउंट में पैसे कम हो जाएं। तो इस प्रोफेशन को रिजेक्शन ज्यादा झेलने पड़ते हैं। लेकिन हमें यह भी नहीं भूलना चाहिए कि बचपन से आज तक हम इसी सेल्स के चक्र में घूमते आ रहे हैं। आज जो भी हम चीज इस्तेमाल करते हैं, कपड़े, फोन, जूते, दवाइयां, गाड़ी, घर, टीवी, बेड, अनाज, किताबें, हर वह चीज जो जीवन जीने के लिए जरूरी है, हम वो सारी चीजें बाजार से खरीद कर लेकर आते हैं और वो हमें फ्री में नहीं बल्कि सेल्स के द्वारा बेची जाती हैं। और बचपन से हम भी स्कूल में, घर में, कॉलेज में, जॉब में, बिजनेस में किसी से भी अपनी बात मनवाने को या जो भी चीजें हमें चाहिए उसे मांगने को और खरीदने में हम इस सेल्स के मॉडल को इस्तेमाल करते हैं। लेकिन अफसोस की बात यह है कि बहुत सारे लोग इस प्रोफेशन को पसंद नहीं करते, जबकि अगर कोई इस सेल्स के प्रोफेशन को सीख जाए तो वो कभी भी बेरोजगार या बिना पैसे के नहीं रहेगा। तो सबसे पहले हम समझते हैं कि ये सेल्स आखिर में है क्या, व्हाट इज सेल्स. जब भी हम किसी को कोई वस्तु या फिर प्रोडक्ट किसी को देते हैं और उसकी प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं तो इसका सीधा सा मतलब है कि हमने सेल्स के मॉडल को इस्तेमाल किया है और इसको ही हम सेल्स कहते हैं। सेल्स का अगर हम इतिहास देखें तो पहले किसी चीज के बदले पैसे नहीं दिए जाते थे, बल्कि एक दूसरे की जरूरत की चीजों को अदल बदल कर दे दिया जाता था और उसको ही खरीदना बेचना कहा जाता था। अगर मैं आपको एग्जांपल दूं, अगर मान लीजिए मुझे आज चावल की आवश्यकता है और मेरे पास गेहूं है, तो मैं अपने खेत में उगे जो मेरे पास गेहूं है तो मैं उसको दूंगा जिसको गेहूं चाहिए, और मैं चावल ले लूंगा क्योंकि मुझे चावल चाहिए। तो इससे दोनों की जरूरतें पूरी हो जाती हैं, लेकिन बदलते समय के हिसाब से इसको पैसे से खरीदा हुआ बेचे जाने लगा। खैर, अब हम बात करते हैं उन पावरफुल तरीकों के बारे में जिनसे आपके सेल्स कई गुना बहुत तेजी के साथ बढ़ सकती है। तो ध्यान से इस वीडियो को देखना और नोट पेन लेके बैठना। हमेशा आपसे कहता हूं, इससे पहले मैं ब्रांडिंग के ऊपर, स्किल्स के ऊपर, मार्केटिंग के ऊपर, इन सभी के ऊपर वीडियो बना चुका हूं। आप जाके उन वीडियो को भी देख सकते हो। लेकिन इस वीडियो को देखने के बाद सबसे पहले जो तकनीक है उसको बोलते हैं फिजिकल सेल्स तकनीक, क्योंकि कुछ चार पांच तरह की सेल्स होती हैं जिसमें से पहली जो सेल्स की तकनीक है जो बहुत ही ज्यादा पावरफुल है और बहुत पुराने समय से आज तक इस्तेमाल इसको किया जाता है, तो इसको बोलते हैं फिजिकल sales techniques.
इन sales techniques के अंदर हम कस्टमर से मिलते हैं या कस्टमर हमसे मिलता है, हम कस्टमर को वस्तु या फिर प्रोडक्ट सामने वाले को दिखाते हैं, उसे बेचते हैं, जिसे हम प्रोस्पेक्टिंग, फॉलो अप, प्लान दिखाना, प्रोडक्ट दिखाना, यह सारी चीजों को हम इस्तेमाल करते हैं, जिसकी मदद से हम अपने सेल्स को क्लोज कर पाते हैं। इस फिजिकल सेल्स मॉडल के अंदर जब भी आप सेल्स करें तो आप अपनी कम्युनिकेशन, पर्सनैलिटी, प्रोडक्ट की इंफॉर्मेशन, नेगोशिएशन स्किल्स, आप अर्जेंसी कैसे क्रिएट करते हैं, कस्टमर के ऊपर अपने ब्रांड की छाप कैसे छोड़ते हैं, इन सभी के ऊपर बहुत ज्यादा ध्यान देने की आवश्यकता होती है और अपने आप को लगातार इंप्रूव करने की भी आवश्यकता होती है, जिससे कस्टमर आपके ऊपर भरोसा कर पाए, आपसे कम से कम नेगोशिएशन करे, आपका प्रोडक्ट लोगों को रिकमेंड भी करे। तो इसके लिए आपको अपने सेल्स की स्किल्स को पॉलिश करना होगा। जैसे मैंने आपको बताया, आप बात कैसे करते हैं, फॉलोअप कैसे लेते हैं, इंफॉर्मेशन कैसे देते हैं, उसको ट्रीट कैसे करते हैं, उसको सेल्स के बाद सेल्स आफ्टर सर्विस कैसे दे पाते हैं, इन सभी के ऊपर आपको बहुत ज्यादा काम करना होता है, सीखना होता है। अगर आप इन सभी के ऊपर मास्टरी हासिल कर लेते हैं तो आप बहुत अच्छी सेल्स को फिजिकल सेल्स के माध्यम से क्लोज कर पाएंगे। अगर आपका ऐसा बिजनेस है जिसमें कस्टमर का आना जाना आपकी शॉप में, आपके ऑफिस में लगा रहता है, तो वहां पर आप अपनी टीम को और खुद को भी अपनी ट्रेनिंग के ऊपर और अपनी टीम की ट्रेनिंग के ऊपर बहुत ज्यादा ध्यान देना होगा, ताकि आप कस्टमर को बेहतर एक्सपीरियंस दे पाएं। अगर आप किसी बड़े मॉल या बड़े होटल या किसी चीज को खरीदने के लिए आप जब मॉल में जाते हैं तो आप ध्यान देंगे कि उनकी टीम और वो खुद भी बहुत ज्यादा वेल मेंटेन होते हैं। इन सभी स्किल्स के ऊपर जब आप पहले से ट्रेनिंग लेके बातचीत करते हैं तो आप बहुत ज्यादा समय बचा पाते हैं और बहुत ज्यादा अपना प्रोडक्ट सामने वाले को बेच पाते हैं और उसमें कामयाब हो पाते हैं। क्योंकि कहीं ना कहीं कस्टमर आज के समय में भरोसा पहले खरीदता है, व्यवहार पहले खरीदता है, तब जाकर वह आपसे आपका प्रोडक्ट खरीदता है आपके ऊपर विश्वास करके। तो फिजिकल सेल्स के अंदर इन बातों का काफी ज्यादा ध्यान देना होगा आपको। अगर आप फिजिकल सेल्स में बहुत अच्छी सेल्स को क्लोज करना चाहते हैं तो कुछ स्ट्रैटेजी मैं आपको बताने वाला हूं। सबसे पहली स्ट्रैटेजी है फियर ऑफ मिसिंग, जिसको हम बोलते हैं फोमो। कस्टमर जब भी हमारे शॉप में, शोरूम में, मॉल में आते हैं तो अगर कोई प्रोडक्ट थोड़ा सा महंगा होता है तो उनका कहना होता है कि हम सोच के बताएंगे, मैं घर में पूछूंगा, मैं बात करूंगा। तो उसके तीन ही कारण होते हैं। या तो आपका प्रोडक्ट थोड़ा सा महंगा है, या फिर कोई ऐसी चीज उसे महसूस नहीं हो रही है कि उसे लगे कि ये मेरे लिए परफेक्ट है, और तीसरा शायद उसे ज़रूरत ही नहीं है। तो आपको कस्टमर से सवाल पूछना है कि सर आप हमें सोचकर बिल्कुल बता सकते हैं, लेकिन यह जो प्रोडक्ट है ये आपके नीड के अकॉर्डिंग आपके लिए बिल्कुल बेहतर है। सर हमारे पास ये लिमिटेड स्टॉक पड़ा हुआ है, हो सकता है जब तक आप दोबारा आएं, दोबारा हमें बताएं तो यह प्रोडक्ट यहां पर हो ही ना। अगर सर आप इसे आज बाय करते हैं या बुक करते हैं तो आप इसे जल्द बाय कर सकते हैं, जिससे वह खोने का डर महसूस करेगा, वह दबाव में आ जाएगा। क्योंकि देखो हम सब ना खोने से बहुत डरते हैं हर चीज को। अगर कोई लिमिटेड चीज पड़ी हुई है और सामने वाले ने बोल दिया कि भाई साहब देखो ये सेल्स अभी के लिए है, फिर आपको ये अगले दिन ऑफर नहीं मिल पाएगा। जिसके बाद आप उससे और सवाल पूछ सकते हैं, क्योंकि उसको थोड़ा डर महसूस होगा, वो सोचेगा कि मैं इसे खरीद लूं। तो उससे आप और सवाल पूछ सकते हो कि सर क्या ये जो प्रोडक्ट आप खरीद रहे हैं क्या इसको आप इस्तेमाल करेंगे। तो कई बार क्या होता है ना, कस्टमर अपनी फैमिली के लिए कोई चीज खरीद रहा होता है, तो उससे आपको पता लग जाएगा कि उसका एंड यूजर कौन है, जो उसको खरीदने वाला है या फिर जो उसको इस्तेमाल करने वाला है, वो आखिर जो खरीद रहा है वही इस्तेमाल करेगा या फिर कोई दूसरा उसे इस्तेमाल करेगा। तभी तो वो पूछने की बात कर रहा है ना आपसे।
दूसरा सवाल आपको पूछना है, सर क्या ये जो प्रोडक्ट है क्या आपके हिसाब से महंगा है? क्योंकि आपको समझ में आ जाएगा इससे कस्टमर का बजट कितना है और कस्टमर लेने के लिए कितना इंटरेस्टेड है। क्योंकि अगर महंगा होगा तो कहीं ना कहीं थोड़ा सा तिलमिलाएगा कि हाँ थोड़ा महंगा है, देखो थोड़ा सा ये चीज़ें हैं, ये है वो है, तो थोड़ा बहाने मारेगा, तो इससे आपको पता लग जाएगा उसका बजट उतना नहीं है, तो फिर उसको आप कम प्राइस का कोई आइटम दिखा सकते हो। तीसरा सवाल, सर क्या ऐसी कोई कमी है इस प्रोडक्ट में जिसकी वजह से आप कंफर्टेबल महसूस नहीं कर पा रहे हैं कि आप इसे बाय करें? क्योंकि देखो ना, कस्टमर दो तीन चीजों से ही परेशान रहता है, या तो वो कंफर्टेबल महसूस नहीं करता, या फिर वो थोड़ा महंगा होता है उसके लिए प्रोडक्ट, या फिर वो अपने लिए नहीं बल्कि किसी और के लिए ले रहा होता है, तो इसलिए उसको समझ में नहीं आता मैं एक्चुअल में लूँ नहीं लूँ। तो ये तीन सवाल जब आप उससे पूछेंगे तो आपको पता लग जाएगा कि ये कस्टमर खरीदेगा कि नहीं, क्योंकि आप उससे सारी सच्चाई उगलवा लेंगे। दूसरी स्ट्रैटेजी, कंपेयर विथ अदर्स। कई बार जब कस्टमर हमारे प्रोडक्ट को देखने के लिए आते हैं तो जब वह मना कर देते हैं तो हम सोच के बताएंगे या समय लेते हैं, तो, तो उस समय या फिर उससे पहले भी आप अपने प्रोडक्ट के बारे में कुछ ऐसी यूएसपी बता सकते हो, यूनिक सेलिंग प्रोपोजिशन जो सामने वाले ब्रांड या फिर सामने वाले दुकान के पास किसी के पास हो ही ना। एग्जांपल देता हूं, मान लीजिए आज मैं कोई कार खरीदने के लिए जाता हूं, जैसे ही मैं शोरूम में पहुंचता हूं तो वहां पर उनके ब्रांड की गाड़ियां खड़ी होती हैं और उस ब्रांड की अपनी एक यूएसपी होती है। अगर वह सेल्समैन ट्रेनिंग की प्रक्रिया से गुजरा होगा और सेल्स को समझता होगा, अगर मैंने उससे बोल दिया कि सर मैं सोचूंगा, मैं बताऊंगा, मैं घर में बात करूंगा, तो वह पहले स्टेप में जाके मुझसे तीन सवाल पूछेगा और वो सवाल जब मुझसे पूछेगा और उसके बाद जब वो अपनी यूएसपी बताएगा जो किसी और गाड़ी के अंदर है ही नहीं, तो हो सकता है वह मुझे गाड़ी की सेफ्टी के बारे में बताए, इंजन की परफॉर्मेंस के बारे में बताए, गाड़ी के स्पेस के बारे में बताए, गाड़ी की ग्राउंड क्लियरेंस के बारे में बताए और गाड़ी की ड्राइविंग डायनेमिक्स के बारे में बताए और गाड़ी की रिलायबिलिटी के बारे में बताए, अपने सर्विस के बारे में बताए। और वो मुझे लास्ट में यह भी बोल दे कि सर यह जो बेनिफिट है और जो ये फीचर है, जो ये सुविधाएं हैं, यह सर केवल हमारे ही ब्रांड और हमारी ही गाड़ी के अंदर हैं, आपको इस गाड़ी के अलावा यह फीचर किसी और गाड़ी में नहीं मिलेंगे। सर आप पूरी मार्केट के अंदर जाकर अलग-अलग ब्रांड की गाड़ियां देख लो, इससे क्या होगा कि मेरे मन में उस गाड़ी के प्रति, उस ब्रांड के प्रति एक ऐसी इमेज बन जाएगी, एक ऐसी स्ट्रॉन्ग इमेज बन जाएगी कि मैं जब भी किसी दूसरे ब्रांड के पास, किसी दूसरे शोरूम के पास जाऊंगा तो कहीं ना कहीं मैं उनसे पूछूंगा क्या आपके गाड़ी के अंदर, आपके ब्रांड के अंदर ये फीचर है, ये ऑप्शन है। अगर वो बोलेगा नहीं तो ज़्यादातर चांसेस यही है कि मैं दोबारा उसी ब्रांड के पास वापस आऊंगा जहां मैं सारे के सारे फीचर्स, सारे के सारी गाड़ियों को और उसके बारे में समझ के गया था। क्योंकि भारत के अंदर कुछ गाड़ियां ऐसी हैं जो बिल्कुल अप टू डेट हैं, जिसका कंपैरिजन दूसरी गाड़ी के साथ किया ही नहीं जा सकता। अगर आपकी गाड़ी के अंदर या फिर आपके प्रोडक्ट के अंदर कुछ कमियां हैं भी तो उसके अंदर कुछ ऐसी यूएसपी जरूर होगी आपके पास जो किसी और के पास है ही नहीं। हो सकता है आप सस्ता दे रहे हो, आपकी लोकेशन अच्छी हो, हो सकता है आपका जो प्रोडक्ट आप उसे दे रहे हो वो बहुत ज़्यादा रिलायबल हो, बहुत ज़्यादा मजबूत हो। तो इन सारे के सारे जो हिडन कॉल टू एक्शन हैं, तो कहीं ना कहीं जब आप उसको ऐसे बता देंगे कि सर हमारा प्रोडक्ट, हमारी यूएसपी ये है, तो कहीं ना कहीं दूसरे के पास जाके जरूर पूछेगा कि आपके पास क्या ये है। क्योंकि ना कस्टमर इन सारी चीज़ों के बारे में लेने से पहले सोचता है कि मुझे सर्विस कैसी मिलेगी, रिलायबिलिटी कैसी है, मैं क्या इसको ले रहा हूँ, ये महंगा तो कहीं नहीं है, क्योंकि कस्टमर को सारी यूएसपी पता होनी चाहिए आपके बारे में।
तो वो जो मार्केट के अंदर उसे कोई दे ही नहीं सकता, तो उससे क्या होगा, कस्टमर आपके प्रोडक्ट के बारे में मार्केट के सारे प्रोडक्ट को कंपेयर करेगा और उसके बाद उसको जब आपके जैसा कहीं मिलेगा ही नहीं, क्योंकि देखो हर किसी के पास कोई ना कोई यूएसपी तो होती है, लेकिन आप उसको कुछ ऐसा बता दो, ऐसा बता दो कि वो बोले नहीं भाई साहब आना है तो यही आना है, क्योंकि इससे अच्छा, इससे सस्ता और इससे बेहतरीन मुझे मिल ही नहीं सकता। तो इससे क्या होगा, आप सेल्स को बहुत जल्दी कन्वर्ट कर सकते हो, क्योंकि वह कस्टमर अब आपके द्वारा बताए गए बातों पर चल रहा होगा। अब आप उसका फॉलोअप लेके उससे बातचीत कर सकते हो। इसको बोलते हैं compare with others sales strategy, कि आप किसी और से कंपेयर कर दो और अपने कंपैरिजन के अंदर अपने प्रोडक्ट की ऐसी यूएसपी बता दो जो कोई और दे ही नहीं सकता, उसके बारे में बता दो, तो सामने वाला भी फील कर पाता है कि जो मैं लेना चाहता हूं ये भाई साहब इसी के पास है। यह स्ट्रेटेजी बहुत काम करती है फिजिकल सेल्स के अंदर, जब आप किसी और से अपना प्रोडक्ट, अपनी यूएसपी को कंपेयर करते हो किसी और के साथ। तीसरी स्ट्रेटेजी है डिस्काउंट फॉर you sir. इसका मतलब है जब मैं कार खरीदने के लिए गया, मैं आपसे वही कह रहा हूं, अगर वह सेल्समैन इन तकनीक को जानता होगा तो 95% वो मुझे गाड़ी बेच ही देगा, अगर वह शिद्दत से मेरे साथ सेल्स करने बैठ गया तो। क्योंकि आज के समय में हर किसी को मेंटल सिक्योरिटी चाहिए, फील चाहिए कि जो भी मैं चीज ले रहा हूं, मैं खरीद रहा हूं, वो बेस्ट है। अभी जो डिस्काउंट फॉर यू वाला जो मेथड है, इस मेथड को आप कस्टमर के साथ अपने घर के सदस्य की तरह व्यवहार करके, आप उसके साथ बातचीत करके इस चीज को बोल सकते हो बड़े ही प्यार से कि सर हमारे पास जो गाड़ी आपने देखी है, जो सामान आपने देखा है, जो प्रोडक्ट आपने देखा है, ये लिमिटेड है और ये लिमिटेड सर स्टॉक है, ये कभी भी खत्म हो सकता है। अगर आप सर इसे आज बाय करते हो, इसे बुक करते हो, क्योंकि सर हमारे पास जो प्रोडक्ट है वो शायद ही मार्केट के अंदर किसी और के पास है। एग्जाम्पल लेते हैं, अगर वो गाड़ी 15 लाख की है तो मुझसे क्या बोलेगा, अगर सर आप इसे आज बुक करते हो तो सर मैं इसमें आपको कंपनी से बात करके या फिर मैं खुद, अगर आपकी खुद की शॉप है, आपको खुद का कोई अपना जो प्रोडक्ट बेचते हो, तो मैं आपको इतने प्रतिशत का डिस्काउंट दूंगा, लेकिन बाद में मैं आपको डिस्काउंट नहीं दे पाऊंगा। सर आपके साथ एक अपनापन सा है, तो मैं आपको अपने घर के सदस्य के तरह ही डिस्काउंट की डील दे रहा हूं। इसमें सर आपके 1.5 से 2 लाख रुपए बच रहे हैं, जिस जो मैं डील आपको दे रहा हूं, इन बचे हुए पैसों को सर आप इन्वेस्ट कर सकते हो, आप इसे एंजॉय कर सकते हो। लेकिन सर ये लिमिटेड टाइम के लिए ही है। अगर आप आज बुक करते हो, अगर आप इसे आज बाय करते हो सर, तो मैं आपको आज ही दे पाऊंगा या फिर इस हफ्ते ही दे पाऊंगा, उसके बाद सर मैं आपको ऑफर नहीं दे पाऊंगा, सर माफी चाहूंगा। तो कस्टमर को लगता है यार इस आदमी ने मुझे बताया भी, मुझे समझाया भी, और ये मेरे पैसे बचाने के लिए मुझे बोल भी रहा है। देखो क्या होता है ना, जहां पर पैसे की बात आती है तो वहां पर कस्टमर किसी का सगा नहीं होता। कस्टमर को जहां अच्छी डील मिलती है कस्टमर वहीं जाता है। तो इसको बोलते हैं डिस्काउंट फॉर you. Sir केवल आपके लिए डिस्काउंट है सर, हम किसी और को डिस्काउंट नहीं देते। आप सर हमारे ऐसे कस्टमर हो जिसके साथ सर हमारा तालमेल अच्छा हो चुका है। तो कस्टमर को क्या होता है, लगता है कि यार कितना अच्छा आदमी बताओ है, मेरे को डिस्काउंट दे रहे हैं। लेकिन पता है बहुत सारे लोग गलती क्या करते हैं, कोई कस्टमर आया, आपको लगा थोड़ा बहुत क्या कस्टमर थोड़ा सा मना कर रहा है, तो आप क्या करते हो, हाँ सर देख लेना, बता देना सर, देख लेना। अरे सर कस्टमर की दिक्कत नहीं सर हमारे पास, हमारी गाड़ी हमारा प्रोडक्ट सर खुद बिकता है, खुद हमारे पास लोग आते हैं। ऐसे मैंने बहुत सारे लोग देखे जो इतने उसमें रहते हैं चौड़ में कि जी हमारा आइटम तो खुद बिकता है जी, हम नहीं जाते जी किसी के पास, आपको लेना हो तो जाओ। तो क्या होता है ना, कस्टमर की बेइज्जती कभी नहीं करनी चाहिए।
कभी भी उसकी बेइज्जती मत करो, उसको अच्छा महसूस करवाओ कि सर हम आपके लिए हैं, हमारी कंपनी आपके लिए ही है, आप सर भगवान हो हमारे लिए। क्योंकि देखो कस्टमर भगवान होता है, कस्टमर आपके ऊपर एहसान करता है, आपका प्रोडक्ट खरीद के आप उसके ऊपर एहसान नहीं करते भाई साहब। तो उसको ऐसा महसूस करवाओ और उसको डिस्काउंट फॉर you वाली स्ट्रेटेजी कि सर आपके लिए डिस्काउंट है, भले ही वो डिस्काउंट सबके लिए हो लेकिन डिस्काउंट सर आपके लिए बस, और किसी को सर डिस्काउंट नहीं देते हम। तो उससे क्या होता है, कस्टमर सिक्योर महसूस करता है, जिसको पाने के लिए आज हर कोई दौड़ रहा है, क्योंकि सिक्योरिटी ना हर किसी को चाहिए। तो इसलिए डिस्काउंट फॉर you वाली है स्ट्रेटेजी। आप फिजिकल सेल्स के अंदर एक्सपोनेंशियली आप इसको बहुत ज़्यादा तूफानी तरीके से ग्रो कर सकते हो और बहुत अच्छी सेल्स आएंगी और इसको आप अदर सेल्स में भी इस्तेमाल कर सकते हो। चौथी फिजिकल सेल्स स्ट्रेटेजी है full information about your product. बहुत सारे सेल्समैन और सेल्स के लोगों को मैंने देखा है जिनके पास अपने प्रोडक्ट की इंफॉर्मेशन पूरी होती ही नहीं है, उनसे पूछे तो बता ही नहीं पाते। अभी हाल ही की बात है, मैं एक शोरूम के अंदर गाड़ी देखने के लिए गया और गाड़ी देखने जब मैं गया तो उससे जब मैंने पूछा कि सर मुझे इस गाड़ी के बारे में आप थोड़ा सा और बताइए, तो वो मुझे बता ही नहीं पाया, वो मुझे समझा ही नहीं पाया। मैंने उससे पूछा सर इस गाड़ी का वेट कितना है, बोला जी चार कुंटल, जबकि उस गाड़ी का वजन तेरह कुंटल से भी ज़्यादा का था। बोल रहा सर हाँ मैंने वो है ना, मैंने जो है ध्यान वगैरह नहीं दिया। तो इससे क्या होता है ना, कस्टमर को लगता है कि यार इसको अपने प्रोडक्ट के बारे में जानकारी है ही नहीं, जबकि मैं पूरे मूड से गया था कि मैं इस कंपनी की गाड़ी खरीदूंगा। लेकिन जब मैंने सेल्समैन को देखा, मैंने कहा इसको इन्फॉर्मेशन है ही नहीं, ये मुझे समझा ही नहीं पा रहा है, बता ही नहीं पा रहा है, तो कैसे जाके मैं उसकी बातों को मानूँ और कैसे भरोसा करूँ कि जो भी मुझे बताएगा वो अच्छा बताएगा, बल्कि मैं उसे बता रहा हूँ। अब आप बोलोगे सर अगर आपको पता था आपने पूछा क्यों उससे, जब आपको पता था कि गाड़ी तेरह कुंटल की है तो आपने पूछा ही क्यों? तो कई बार क्या होता है ना, इंटरनेट से पड़ी हुई इंफॉर्मेशन जब हम सामने वाले को बताते हैं तो कई बार वो गलत निकलती है गाड़ी के बारे में, तो मैंने पूछ लिया, लेकिन उसको पता ही नहीं चला कि एक्चुअल में इस गाड़ी का वेट है कितना। और, और भाई साहब हमें अगले दिन जो है कॉल करना है कि सर गाड़ी कब लोगे, गाड़ी कब लोगे, गाड़ी कब लोगे, मुझे परेशान कर दिया, मुझे नंबर ब्लॉक करना पड़ा। एक तो इन्फॉर्मेशन सही से नहीं दे पाए, ऊपर से फिर फोर्स करने के सर ले लो ले लो ले लो। देखो क्या होता है ना, इससे बड़ी दिक्कत हो जाती है। अगर आप किसी ऐसे पर्सन को हायर कर रहे हो ना अपने शॉप के अंदर, अपने बिजनेस के अंदर, जो थोड़ा कम पढ़ा लिखा हो, जिसको इन्फॉर्मेशन ना हो, जो सीखना भी ना चाहता हो, तो ऐसे लोग आपकी बहुत सारे सेल्स को लूज कर देते हैं। और ऐसे लोग कस्टमर से सही से व्यवहार भी नहीं कर पाते क्योंकि उनको आता ही नहीं है। इसलिए अगर आपको अपनी सेल्स को ख़राब नहीं करना है तो इन्फॉर्मेशन अपने प्रोडक्ट के बारे में बारीक से बारीक आपको पता होनी चाहिए, यूएसपी पता होनी चाहिए, तो तब जाके आप उसको बेच पाओगे, तब जाके आप उसे समझा पाओगे कस्टमर को कि यस सर जो भी मैं आपको दे रहा हूं, प्रोडक्ट बेच रहा हूं, ये सर बहुत ही ज़्यादा पावरफुल है। तो कस्टमर जब आपसे सवाल पूछता है ना, क्योंकि कस्टमर का काम है सवाल पूछना, आप बोलोगे सर वो बहुत सवाल पूछता है सर कस्टमर, तो आप इन्फॉर्मेशन रखो अपनी चीज़ के बारे में, तभी तो जाके उसे बता पाओगे। अगर आप इन्फॉर्मेशन नहीं रखोगे ना अपने सर्विस के बारे में, प्रोडक्ट के बारे में, तो आप कभी ज़्यादा बेच नहीं पाओगे, क्योंकि वो आपसे पूछेगा आप बता नहीं पाओगे, आप बोलोगे जी जी हाँ हाँ सर बताता हूँ बताता हूँ, तो बड़ी दिक्कत हो जाती है। तो अगर आप अपनी इन्फॉर्मेशन को पूरी रखोगे तो इससे आप सेल्स को बहुत बेहतरीन बना सकते हो। पांचवी फिजिकल सेल्स स्ट्रेटेजी, अभी बहुत बड़ी वीडियो है, ध्यान से देखना, जाना मत छोड़ के। तो पांचवी सेल्स स्ट्रेटेजी है let the customer experience the product. जब भी कस्टमर आपके पास आए ना, तो उसको अपना कोई भी आप प्रोडक्ट जब दिखाते हो तो इसे एक्सपीरियंस करने दो।
अगर आपने ध्यान दिया होगा, जब जब भी हम किसी मॉल में, दुकान में, शोरूम में जाते हैं, अगर हम कपड़े खरीदने जा रहे हैं तो पहले हम उसे चेक करते हैं, पहन के देखते हैं कि हम पर फिट हो रहे नहीं हो रहे हैं, हम पर अच्छे लग रहे हैं नहीं लग रहे हैं, तब जाके हम उसे खरीदते हैं। अगर हम गाड़ी लेने भी जाते हैं तो सबसे पहले हम टेस्ट ड्राइव लेते हैं गाड़ी की, कि गाड़ी एक्चुअल में चलने में अच्छी है, हम पर शूट करेगी नहीं करेगी, हम जो चाह रहे हैं गाड़ी का इंजन, परफॉर्मेंस, स्टीयरिंग, कि गाड़ी कंफर्टेबल है या नहीं है। तो इससे क्या होता है, कस्टमर को बड़ा ही अच्छा फील होता है और वो बहुत ही बेहतरीन तरीके से समझ पाता है कि मेरे लिए क्या सही है क्या गलत है। उसका डिसीजन कस्टमर को लेने दो। अगर मान लीजिए आप आज किसी शोरूम में गए, आप किसी मॉल में गए और आप आपने कहा जी मैं कपड़े देखना चाहता हूँ, मैं पहन के देखना चाहता हूँ, तो उसने कह दिया नाना जी देखना है देखो, पहनने के लिए हमको देंगे नहीं, खरीदना है खरीदो तो जाओ यहाँ से। आप गाड़ी लेने के लिए जाओ, आपसे बोले जी देखो गाड़ी सामने खड़ी है, लेनी है लो, नहीं तो चलते बनो। तो 99% लोग आपकी कभी वो सर्विस प्रोडक्ट को इस्तेमाल करेंगे ही नहीं, कभी खरीदेंगे ही नहीं, क्योंकि उसको आपने इस्तेमाल करने ही नहीं दिया। वो चाह रहा था कि मैं प्रोडक्ट लूं, लेकिन आपने उसको कस्टमर को एक्सपीरियंस नहीं कराया, डेमो नहीं दिया और ना ही उसको छूने दिया, ना ही उसे एक्सपीरियंस करने दिया, ना ही उसे पहनने दिया, तो वो कैसे ले लेगा आपसे कुछ? क्योंकि जब कस्टमर कुछ एक्सपीरियंस करता है ना, तो कहीं ना कहीं उसके मन में एक अच्छी छाप छूटती है और वह प्रोडक्ट को लेने के लिए बहुत ही ज़्यादा बेचैन होता है। कार बेचने वाला भी ना पहले आपको टेस्ट ड्राइव करवाता है, कपड़े देने से पहले ना सामने वाला बोलता है जी पहन के चेक कर लो, पहन के चेक कर लो। इसको बोलते हैं अनुभव, यानी कि एक्सपीरियंस देना। जब भी आप किसी कस्टमर को कुछ दिखाएं प्रोडक्ट, तो उसे आप महसूस करने दें, उसे फील करने दें, जिससे वो जल्दी फैसला ले पाएगा और इससे भी आपकी सेल्स बहुत ही ज़्यादा पावरफुल और बहुत ही तेजी के साथ आपकी सेल्स आगे बढ़ सकती है और डबल हो सकती है। अभी मैंने आपको फिजिकल sales techniques की पांच स्ट्रेटेजी बताई जो आपको एक्सपोनेंशियली आपकी सेल्स को डबल कर देंगी। अब बात करते हैं दूसरी सेल्स स्ट्रेटेजी की, जिसको हम बोलते हैं वीडियो sales technique. आज के समय में यह एक ऐसी टेक्निक है जिसके बारे में 95% सेल्स के लोगों को पता नहीं होता। वह इस वीडियो सेल्स की स्ट्रेटेजी को यूज करके वह कितना समय अपना बचा सकते हैं, कितना अपना पैसा बचा सकते हैं, कितने अपने एफर्ट बचा सकते हैं, कितने अपने सेल्स कर सकते हैं, उन्हें पता ही नहीं होता, क्योंकि उन्हें यह बताने वाला कोई है ही नहीं कि आज की इस इंटरनेट की दुनिया के अंदर अगर आप वीडियो सेल्स को इस्तेमाल नहीं करते, वीडियो सेल्स को ऐड नहीं करते अपने प्रोफेशन के अंदर, तो आप अपनी सेल्स को अच्छी कर ही नहीं सकते। आप जब तक काम करोगे तब तक पैसा कमाओगे, तब तक सेल आएगी। जिस दिन आपने काम करना बंद कर दिया उस दिन आपके पास सेल्स आना बंद हो जाएंगी। अब आप बोलोगे सर हमें आगे करना क्या है, वीडियो सेल्स का मतलब होता क्या है? इसको हम बोलते हैं वीडियो सेल्स मार्केटिंग। इसको हम इन्फ्लुएंसर मार्केटिंग भी बोल सकते हैं। इसका मतलब होता है कोई ऐसा इंसान जो अपने सर्विस प्रोडक्ट इंफॉर्मेशन को वीडियो बना के, जो मैं कर रहा हूं आपके साथ अभी, उसको बना के लोगों को दे रहा है, जानकारी दे रहा है अपने प्रोडक्ट की, अपने सर्विस की, लोगों की प्रॉब्लम को सॉल्व करके उन्हें यह भी बता रहा है कि अगर आप हमारा प्रोडक्ट लेना चाहते हो तो आप हमें संपर्क कर सकते हो। तो इसको ही बोलते हैं वीडियो के द्वारा बेचना, वीडियो सेल्स, इन्फ्लुएंसर मार्केटिंग। अब आप बोलेंगे सर हमें वीडियो बनाना आता ही नहीं है, हम कैसे करेंगे, क्या करेंगे, इसके बारे में हम कैसे जान पाएंगे, हमें कौन समझाएगा, हमें कौन बताएगा? तो मैं आपको बताऊंगा वीडियो सेल्स के माध्यम से कि कैसे आप आज सेल्स कर सकते हैं। अगर आप आज मुझे देख रहे हो ना, तो कहीं ना कहीं मैं भी आपको कुछ ना कुछ बेच रहा हूं, आपके मन के अंदर अपना भरोसा पैदा कर रहा हूं। अगर मैं आपको कुछ अपना प्रोडक्ट बेच रहा हूं और बेचना चाहूंगा तो ज़्यादातर चांसेस हैं कि आने वाले समय में या फिर आज आप मेरा कोई ना कोई प्रोडक्ट जरूर खरीद लेंगे, क्योंकि बार बार मैं आपको दिख रहा हूं, मैंने आपके अंदर अपना भरोसा बना लिया है, क्योंकि मैं आपको वीडियोज़ के माध्यम से दिख रहा हूँ। आज के समय में लोग शोरूम में जाकर, दुकान में जाकर, किसी मॉल में जाकर कुछ खरीदने से पहले उसके रिव्यू चेक करते हैं इंटरनेट में, और ज़्यादातर लोग वीडियो के द्वारा रिव्यू चेक करते हैं। कोई कार खरीदनी हो, कोई घर खरीदना हो, कपड़ा खरीदना हो, प्रॉपर्टी खरीदनी हो, मोबाइल खरीदना हो, लैपटॉप खरीदना हो, ए टू जेड जो भी चीज़ें खरीदनी हो, उसका कंपैरिजन और उसके बारे में इंफॉर्मेशन वीडियोस के माध्यम से लोग आज के समय में देखना पसंद करते हैं। क्योंकि आज के समय में लोगों के पास इतना समय नहीं है कि वो पहले आपके शॉप में आएंगे, मॉल में आएंगे, देखेंगे, समझेंगे, जानेंगे। जब उनके पास घर में ही ऐसी मशीन है जिसके अंदर वो सारी चीज़ें देख सकते हैं, तो आपके पास क्यों आएंगे? तो वो अपना टाइम बचाएंगे। इसलिए कोई भी आज के समय में अपना टाइम खराब नहीं करना चाहता। अगर आप उनका टाइम बचा पाओ, उनको उनके मोबाइल में दिखकर, तो वो आपके ऊपर भरोसा करेंगे, आपके प्रोडक्ट और सर्विसेज को खरीदेंगे। आज बच्चे से लेकर बूढ़े तक हर किसी के हाथ में मोबाइल है। कुछ भी आप बेचना चाहते हो तो आप अपने टारगेट ऑडियंस के हिसाब से वीडियो बना के उसे बेच सकते हो, उसके माध्यम से आप सेल्स जनरेट कर सकते हो और नेक्स्ट लेवल पर अपनी सेल्स को लेकर जा सकते हो। आज आप जितने भी चाहते यूट्यूबर, इंस्टाग्राम इन्फ्लुएंसर, इन सभी को देखते होंगे तो यह किसी न किसी कंपनी के प्रोडक्ट को यूज़ कर रहे होते हैं, उसको रेकमेंड कर रहे होते हैं कि अगर आप खरीदना चाहते हैं तो आप हमारे दिए गए लिंक पर जाकर क्लिक कर सकते हैं, उसे बाय कर सकते हैं। हमारा कूपन कोड ये है, इसकी सर्विस ये है, आप जाइए इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कीजिए। इसको बोलते हैं इन्फ्लुएंसर मार्केटिंग, क्योंकि कंपनी सामने वाले कंटेंट क्रिएटर को इन्फ्लुएंस करने के पैसे देती है, उसको बोलती है कि हम आपको स्पॉन्सर कर रहे हैं इस वीडियो के लिए, आप हमारे बारे में लोगों को बताइए, लोगों को समझाइए। जिससे क्या होता है कि सामने वाली जो कंपनी है वो ऐसे ही आदमी को ढूंढ रही होती है, ऐसे ही वीडियो कंटेंट क्रिएटर को ढूंढ रही होती है जो उनकी सर्विस के हिसाब से अपनी वीडियोस को बनाता हो। अगर मैं आज बिजनेस के बारे में वीडियो बना रहा हूं तो मेरे पास किस तरह के स्पॉन्सर आएंगे, जो किताबें बेचते हैं, जो किसी तरह की बिजनेस सर्विस देते हैं, तो इस तरह के लोग मेरे पास आएंगे। लेकिन क्या होता है ना, आपकी जो ऑडियंस है, जो लोग आपको देख रहे हैं, उसी तरह के प्रोडक्ट में लोग इंटरेस्टेड रहते हैं, तो वह बोलते हैं कि आप हमसे प्रोडक्ट लीजिए, हम आपको पैसे भी देंगे, इसका प्रमोशन अपने सोशल मीडिया पे कीजिए। क्योंकि आज के समय में टीवी, अखबार, होर्डिंग, एड से अच्छा एक कंटेंट क्रिएटर है, क्योंकि उसको यह प्रोडक्ट के बारे में लोगों को बताने पर तुरंत रिजल्ट निकल कर आते भी हैं कंपनीज के पास। मेरे देखो क्या ना, मेरी जो जर्नी है ना, मैंने भी अपनी जर्नी को वीडियोस के माध्यम से शुरू किया, वीडियो सेल्स के माध्यम से, और यहाँ से मैंने ज़बरदस्त सफलता हासिल की। वैसे ना इसके बारे में मैंने अपना एक प्रोग्राम लॉन्च किया है जिसको बोलते हैं वीडियो सेल्स। देख रहे हैं यहाँ पर आप, इसको बोलते हैं वीडियो सेल्स। अगर आप चाहते हैं कि सर मैं वीडियोस के माध्यम से कैसे बेच सकता हूं, कैसे अपना समय बचा सकता हूं, कैसे मैं और तेजी के साथ सेल्स को आगे लेके जा सकता हूं, इसको ये होता कैसे है, मैं आपके फंडामेंटल क्लियर कर दूंगा। मैंने अपने चार साल के एक्सपीरियंस को इस सेल्स वीडियो सेल्स के मॉडल के अंदर मैंने डाल रखा है। आप चाहें तो आप इसे नीचे दिए गए लिंक पर जाकर बाय कर सकते हैं या फिर हमारे ज्वाइन बटन पर जाकर इसे आप बाय कर सकते हैं। इतने कम प्राइस के अंदर आपको सिखा रहा हूं जितना कोई सोच ही नहीं सकता, तो जाके आप इसे बाय कर सकते हैं। अब आप बोलेंगे सर आपने भी बेच दिया जी। बिल्कुल जी, क्योंकि मेरे पास आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए एक प्रोडक्ट है और मैंने उसको आपको रिकमेंड कर दिया। तो मैं आपसे क्या कह रहा हूं, आप चाहें तो आप भी अपने सर्विस के बारे में, अपने प्रोडक्ट के बारे में, अपनी कंपनी के बारे में, उसके बारे में आप उसी तरह की वीडियोस बना सकते हैं, जिससे क्या होता है कि आपकी सेल्स जब बढ़ती हैं, क्योंकि कहना तो वीडियो जो सेल्स है ना वो आपकी टेक्नोलॉजी आपको करके देती है, क्योंकि आपकी जो दुकान है अब आपके कस्टमर आपके पास नहीं आ रहे, आपके वीडियो के पास जा रहे हैं और वहां से लोग आपसे बाय कर रहे हैं, खरीद रहे हैं, समझ रहे हैं, जान रहे हैं। आप सो रहे हो तब भी आपकी वीडियो चल रही है, आप जाग रहे हो, आप घूम रहे हो, आप फिर रहे हो, आप खाना खा रहे हो तब भी आपकी वीडियो चल रही है, क्योंकि टेक्नोलॉजी अब आपके लिए काम कर रही है, आपके बिजनेस को चला रही होती है। आज एक कंटेंट क्रिएटर लाखों रुपए कमाते हैं और बिजनेस जो करते हैं वीडियोस के माध्यम से वो करोड़ों रुपए तक इस मॉडल से कमाते हैं, जिसको हम बोलते हैं वीडियो sales technique. क्योंकि कहना देखो, एक बार मेहनत करने पर उसका बेनिफिट आप लंबे समय तक ले सकते हो। तो दूसरी स्ट्रेटेजी, आप अपने फील्ड के हिसाब से वीडियोस बनाकर अपने प्रोडक्ट, अपने सर्विस के ऊपर लोगों को लाके उससे आप बहुत अच्छे सेल्स को कई गुना बढ़ा सकते हो। उसको सीखने के लिए मैंने क्या कहा था आपसे, आप ज्वाइन बटन पर जा सकते हो, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, वहां पर जाके भी आप हमारे इस प्रोग्राम को बाय कर सकते हो। तीसरी जो हमारी सेल्स को बूस्ट करने की स्ट्रेटजी है उसको हम बोलते हैं वेबसाइट ईमेल sales technique. यानी कि जब भी हम अपने बिजनेस को करते हैं, भले ही वो छोटा बिजनेस हो, छोटी शॉप हो, बड़ा बिजनेस हो, अगर आप अपनी एक अच्छी सी वेबसाइट बनवा लेते हो ना किसी अच्छे डेवलपर से, तो आपके पास आपकी वेबसाइट आने पर एक प्रोफेशनलिज्म झलक के आती है, आपकी सेल्स ऑटोमेट हो जाती हैं, जिसके कारण कस्टमर आपके ऊपर भरोसा ज्यादा करता है। कोई भी ऑनलाइन के थ्रू आपके बिजनेस तक पहुंच सकता है और इसको आप अपनी वीडियोस के माध्यम से, फिजिकल सेल्स के माध्यम से कस्टमर को बता सकते हो कि हमारी एक वेबसाइट भी है, आप जाकर उसमें विजिट कर सकते हो। इससे आप बहुत तेजी के साथ कस्टमर के अंदर अपना भरोसा बना सकते हो। जब भी आप वेबसाइट बनवाओ तो उसमें किस तरह से ग्राफिक होंगे, फॉन्ट कैसे होंगे, कलर कैसा होगा, कॉल टू एक्शन कैसा होगा, आपके ब्रांड का लोगो कैसा होगा, या आपको अपने डेवलपर से समझना होगा। उसके बाद आपको अपनी वेबसाइट बनवानी होगी। ध्यान रखिएगा, जब भी वेबसाइट बनाएं तो नीट एंड क्लीन आपकी वेबसाइट होनी चाहिए, बहुत सारी चीजें उसमें भरी भरी नहीं होनी चाहिए, जिससे कस्टमर इरिटेट ना हो, उसको समझ में आए मुझे करना क्या है, मुझे कहां पर अपनी इंफॉर्मेशन देनी है, कहां से मैं बाय करूंगा, कहां से मैं चीजों को देख पाऊंगा, उसको बिल्कुल ईजी टू यूज उसके लिए होना चाहिए। दूसरा जो पॉइंट था इसी स्ट्रेटजी में, उसको हम बोलते हैं ईमेल मार्केटिंग या फिर ईमेल सेल्स। आज के समय में लोग ना अपना फोन बदल देते हैं। आपसे पूछूं तो हो सकता है आप में से ज्यादातर लोग अपनी पुरानी मेल आईडी को ही इस्तेमाल कर रहे हैं, क्योंकि हम फोन बदल देते हैं, नंबर बदल देते हैं, लेकिन ईमेल आईडी हम वही रखते हैं। तो आज के समय में आप ईमेल के माध्यम से भी सेल्स को बहुत अच्छी जनरेट कर सकते हो।
जब भी आपके कस्टमर आपके पास आए वेबसाइट के थ्रू, व्हाट्सएप के थ्रू, फिजिकल सेल्स के थ्रू, तो आप उससे उसकी मेल आईडी या फिर आप उससे उसका नंबर ले सकते हो किसी ब्रोशर के अंदर, जिसमें उसको आपको अपनी इंफॉर्मेशन देने में कोई दिक्कत भी ना हो। देखो ना, यह जो चीज़ें मैं बता रहा हूँ ना, ये सुनने में बड़ी अच्छी लग रही होंगी, लेकिन जब आप इसे करेंगे तो जब इससे रिजल्ट निकल के आएंगे तो आपको ये स्ट्रेटेजी और अच्छी लगेंगी। ये आपको वो बता रहा है जिसने इसको इस्तेमाल किया है, जिसने इसको इस्तेमाल करके एक्सपोनेंशियली अपनी ग्रोथ को बहुत तेजी के साथ आगे बढ़ाया है। थोड़ा सा आपको तकलीफ होगी सीखने में, लेकिन जिस दिन आप सीख गए, आप वीडियो सेल्स सीख गए, आप उसके बाद वेबसाइट के माध्यम से बिजनेस लाना सीख गए, तो आप बहुत अच्छे अपने सेल्स को कर सकते हो। लेकिन जब भी आप अपनी सेल्स को करो ईमेल के माध्यम से, तो उसको आप बार-बार अपनी सेल्स के बारे में ही मत बताओ, उसको कभी इन्फॉर्मेशन दे दो, कभी गाइड कर दो, कभी सर्विस के बारे में बता दो। और देखो क्या होता है ना, 80-20 का प्रिंसिपल आपके हाथ में होना चाहिए। 80% मैं कस्टमर को इन्फॉर्मेशन दूंगा जो उसकी काम की जानकारी है, और 20% मैं उसको बेचूंगा, मैं उसको कुछ ना कुछ अपना प्रोडक्ट रिकमेंड करूंगा ईमेल के माध्यम से। वहां से भी कई बार बहुत तगड़ी सेल्स निकल के आती हैं, क्योंकि क्या होता है ना, देखो लोग मेल देखते हैं, भले ही वो आपको रिप्लाई नहीं करेंगे, भले ही वो नहीं खरीदेंगे, लेकिन जब बार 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 आपकी मेल आएगी तो आपका भरोसा बहुत तेजी के साथ उसके मन में बन जाएगा, जिससे आपको बहुत ही शानदार रिजल्ट देखने को मिलेंगे। उसके बाद चौथी सेल्स की जो टेक्निक है उसको हम बोलते हैं, उसको इस्तेमाल करते हैं, जिसको हम बोलते हैं व्हाट्सएप सेल्स स्ट्रेटजी। आज के समय में व्हाट्सएप हम सभी के जीवन का एक अहम हिस्सा बन चुका है। जिस तरह यह हमारा हिस्सा बन चुका है जीवन का, उसी तरीके से कस्टमर के जीवन का भी हिस्सा बन चुका है। लेकिन ज़्यादातर लोग इसको इस्तेमाल नहीं कर पाते, जिसकी वजह से वो अपनी बहुत सारी सेल्स को लूज कर देते हैं। जब भी कस्टमर हमारे पास वीडियो के थ्रू, फिजिकल सेल्स के थ्रू हमारे पास आता है, तो हमें कस्टमर का डेटा एक फॉर्म के अंदर लेना चाहिए, जिसमें कस्टमर आपको खुशी-खुशी अपना नंबर, अपनी ईमेल आईडी, अपना नाम आपको बता दे। जिससे क्या होगा, ईमेल वाली स्ट्रेटेजी में भी आप इसको इस्तेमाल कर सकते हो, उसको टारगेट कर सकते हो, बार-बार उसको अपना ऐड दिखा सकते हो, और उसी के साथ-साथ आप उसको अपना प्रोडक्ट बहुत अच्छी तरीके से सेल कर सकते हो। लेकिन एक पावरफुल तरीका जिसको लोग सबसे ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, उसको बोलते हैं व्हाट्सएप मार्केटिंग। जब भी हम किसी का नंबर लेते हैं तो व्हाट्सएप के थ्रू उसे केवल गुड मॉर्निंग गुड नाइट के मैसेज ना भेजें, केवल फॉलोअप लेने के लिए कि सर आप हमारे सर्विस को कब बाय कर रहे हैं, इसके लिए ही उसे आप मैसेज ना करें कि सर आप हमारा प्रोडक्ट कब तक ले रहे हैं, कब तक आप हमारे पास आएंगे, सर कब ये ये ऐसा आपको कभी नहीं करना चाहिए। आप व्हाट्सएप के थ्रू एडवर्टीजमेंट कर सकते हो। एडवर्टीजमेंट केवल आपके कस्टमर को दिखेगी। आप ब्रॉडकास्ट ग्रुप बना के उसे इन्फॉर्मेशन शेयर कर सकते हो। आप उससे परमिशन लेके अपने सर्विस के अकॉर्डिंग एक ग्रुप बना के उसमें उसे ऐड कर सकते हो, जिसमें उसका नंबर किसी को ना दिखे। आजकल नंबर हाइड कर सकते हो आप। उस ग्रुप के अंदर आप अपने सर्विस के बारे में उनको बार बार बता सकते हो कि नया स्टॉक आया है, नई फैसिलिटी आई है, नई सर्विस आई है। उससे क्या होगा, बार बार कस्टमर आपके साथ एंगेज रहेगा, कभी भी उसको जरूरत पड़ेगी वो सीधे आपको ही फोन करेगा। तो जब भी आप कस्टमर का नंबर लें तो उसको बोल दें कि सर आप अपना नंबर सेव कर लीजिएगा, कभी भी काम आ सकता है सर, बाकी मैं आपको इसके बारे में इन्फॉर्मेशन भेजता रहूंगा। उससे परमिशन ले लें कि सर आपको मैं ग्रुप में ऐड कर सकता हूं, जिससे आपको हमारे नई नई चीज़ों के बारे में पता लगता रहेगा। कस्टमर की अगर आप परमिशन लोगे ना तो कस्टमर लगातार आपकी जानकारी को देखेगा, समझेगा, जानेगा। आप एडवर्टीजमेंट कर सकते हो, जिससे क्या होगा ना, वो भले ही आपको रिप्लाई करे या ना करे, तो इससे क्या होता है, जब वो आपका स्टेटस देखेगा, आपके ग्रुप में इन्फॉर्मेशन देखेगा, ब्रॉडकास्ट में आप उसको इन्फॉर्मेशन भेजोगे, है ना, तो उससे क्या होगा, कस्टमर आपको भले ही रिप्लाई नहीं करेगा, लेकिन सबसे ज़्यादा इस्तेमाल किए जाने वाले व्हाट्सएप के थ्रू आप कस्टमर के दिमाग में बार बार अपनी जगह बनाओगे। क्योंकि क्या होता है ना, देखो बार बार कस्टमर जब आपको देखेगा तो उसका भरोसा आपके प्रति बढ़ जाएगा, फिर उसको आप बाद में आराम से बेच सकते हो, वो आपको खुद मैसेज भी कर सकता है। इससे क्या होगा, कस्टमर पहली बात तो कंफर्टेबल हो जाएगा, उसे प्रेशर महसूस नहीं होगा कि यार बार बार कॉल कर रहा है यार, इसका नंबर ब्लॉक करो यार, इसने इसने परेशान कर दिया यार। ऐसा कभी नहीं होना चाहिए, कस्टमर को बार बार परेशान नहीं करना है आपको। क्योंकि देखो ना क्या होता है, सेल्स एक दिन का खेल नहीं होता, सेल्स एक दिन का खेल नहीं होता। सबसे पहले कस्टमर को भरोसा करने में समय लगता है। किसी भी प्रोडक्ट, किसी भी कंपनी, किसी भी इंसान के ऊपर उसको भरोसा करने दीजिए, उसको लगना चाहिए कि यस मैं जिसके साथ भी हूँ ये मुझे बार बार दिख रहा है, इन्फॉर्मेशन दे रहा है, मुझे परेशान नहीं कर रहा। जब भी आपके सर्विस की नीड उसे होगी वो सबसे पहले आपको कॉल करेगा, सबसे पहले आपको बताएगा और लोगों को रिकमेंड भी करेगा कि भाई साहब इसके वहाँ जाना। तो क्या होता है, देखो व्हाट्सएप के थ्रू आप लोगों को बहुत अच्छी तरह से टारगेट कर सकते हो, बहुत अच्छी तरीके से आप उन्हें गाइड कर सकते हो, बस उसे परेशान मत करना और इन चीज़ों के माध्यम से जो मैंने आपको बताई इनको इस्तेमाल करना। पांचवी हमारे सेल्स की स्ट्रैटेजी है जिसको हम बोलते हैं digital marketing sales strategy. Digital marketing आज के समय में सबसे ज़्यादा किफ़ायती, पावरफुल, इजी एडवर्टाइजमेंट करने का जरिया है, जिसकी मदद से आप अपने कस्टमर तक अपनी सर्विस को बहुत तेजी से पहुंचा सकते हो, बहुत आसानी से पहुंचा सकते हो। लेकिन बहुत सारे लोग इस डिजिटल मार्केटिंग sales techniques को इस्तेमाल ही नहीं करते, जिसकी वजह से वह पुराने तौर तरीके से ही लोगों के घर जाकर उनसे मिलना, कॉल करना, बातचीत करना, फॉलोअप लेना, इसी में लगे रहते हैं। और बहुत सारा जो बेनिफिट जो डिजिटल मार्केटिंग करते हैं वो इसको इस्तेमाल करके Facebook ad, Google ad, Instagram ad, YouTube ad, इन सभी के माध्यम से अपना बेनिफिट ले जाते हैं और उनको सेल्स कर देते हैं। जहां तक आप नहीं पहुंच सकते वहां तक आपका ऐड पहुंच सकता है, जहां तक आप नहीं पहुंच सकते वहां पे आपकी वेबसाइट पहुंच सकती है, जहां पर आप नहीं पहुंच सकते वहां पर आपकी वीडियो पहुंच सकती है, जहां पर आप किसी को टारगेट करके पहुंच सकते हो वहां पर आप फिजिकली नहीं पहुंच सकते। इसलिए डिजिटल मार्केटिंग को इस्तेमाल करने के लिए आपको अपने आप को समझाना होगा कि भाई साहब आज के समय में डिजिटल वर्ल्ड के अंदर मैं अगर इन टूल्स को इस्तेमाल नहीं कर रहा हूं तो मैं कहीं ना कहीं बहुत पीछे जा रहा हूं। बस क्या है कि इनको समझने में आपको थोड़ा सा मुश्किल होगी, थोड़ा सा बारीक ये जो टूल्स ये होते हैं इनको सीखने में थोड़ा सा आपको समय लगाना होता है। लेकिन जब भी आप इसको सीखें तो हमेशा ध्यान रखें आपके टारगेट ऑडियंस कौन है, आप किस तरह के कस्टमर को बेचना चाहते हो, उसकी उम्र क्या होगी, वो किस लोकेशन में रहता होगा, उसका प्रोफेशन क्या होगा। अगर आप इन सारी बातों का ध्यान रखोगे ना तो आप उसे ईजी तरीके से बेच पाओगे, आप उसे इजी तरीके से समझा पाओगे, उसको आप टारगेट करके उसके मोबाइल में दिख पाओगे। क्योंकि क्या होता है ना, देखो हर किसी का अपना एक पर्सोना होता है, हर कस्टमर अलग-अलग होता है। तो अगर आपको उसकी सारी जानकारी पता है, अगर आपको उसकी सारी जानकारी पता है तो आप उस तक अच्छे से पहुंच सकते हो।
लेकिन अगर आपको जानकारी होगी ही नहीं, आप सीखोगे ही नहीं, आप अपने सेल्स के मॉडल को इन्हेंस करोगे ही नहीं, तो कैसे हो पाओगे आप आगे कामयाब। अब आप बोलोगे सर इसको सीखते कैसे हैं? देखो, पहली बात आपको यूट्यूब में सीखने को मिल जाएगा। दूसरा, आप पेड कोर्सेज के माध्यम से भी लोगों से सीख सकते हो जो उसके एक्सपर्ट हैं। उसी के साथ साथ अगर आप अगर आप वीडियो सेल्स सीखना चाहते हो तो मैंने आपको बता दिया कि मेरा प्रोग्राम है वीडियो सेल्स, आप उसको जाके भी बाय कर सकते हो। ये सारी स्ट्रेटजी मैंने आपको पांच स्ट्रेटजी बताई। वीडियो काफ़ी लंबी हो गई, लेकिन मैंने आपको जो बताया यकीन है मुझे कि आपको पसंद आया होगा। अगर आप ये चाहते हैं अगली वीडियो कि सर आप हमें ऐसा कुछ बताइए कि हमारा महंगा प्रोडक्ट है, कस्टमर बोलता है जी आपका बहुत महंगा प्रोडक्ट है, तो उसको मैं कैसे बेचूं, तो आप मुझे नीचे प्रोडक्ट लिख के बता दीजिए। मैं आपके लिए जल्द ही ऐसी वीडियो लेके आऊंगा जिसमें आप कस्टमर को अपना महंगा प्रोडक्ट उसको बेहतरीन तरीके से बेच पाओगे। नीचे आप मुझे कमेंट करिएगा। अगली वीडियो के अंदर मिलते हैं आपसे, तब तक आपका बहुत बहुत धन्यवाद।